दी वाइर्ट चैनल ते तो अदेना एक इंट्रिव्यू करा रहे हैं अमित अरूड़ा जी दास्तान तो अनू सना रहे हैं उन्हादी दुख परी कहानी आओ उन्हा दे जवानी सुन दे हैं की ख़ी श्रीकरिशना जय श्रीकरिश्ना जय श्री रादे जय श्री राम की कारना चुठे केश भी तो अधे केंदे आधे पाई गए इन्नी वड़ी कहानी गड़ी इन्ना ने अपनी वावाई लुटन लई मान यो बीवी साथ हूं कि असी के स्ट्रेस करता इन्ना ने सरिया मरवाया है इन्ना के गोली नहीं चली छे महिने मैं जेल कटी टॉर्चर गीता गया मैंनू टॉर्चर सारी सारी रात सोनी रिता गया नजैज मेरे परिवार ते मेरे बच्चेयां दे सामने मैंनू मैं उस शब्द बोलना नहीं चांदा कि बिल्कुल ओपन करके इन्ना मार्या गया इन्ना मार्या गया कि मेरे बच्चे नो किया गया कि तेरा बाप आंतकवादी है मेरी मिसिज नो किया गया कि तुम्हारा घर वाला आंतकवादी है तीन दिन रखा गया मेरे बच्चों और मेरे मिसिज को वहाँ पर वो किसे परमिशन लेके आए थे किसने कहा था इनको शर्याम इनकी गुंडा गर्दी आम इनसान क्या करेगा जब इनकी कैद में होगा इतनी सही मैंने इतनी सही 22 जून को जब मुझे पुलिस रास्त में लिया गया तो पहले ही दिन मेरा छे दिन का रिमाड उन छे दिनों की वाक्य मैं आपको बता रहा हूँ कि छे दिन में मेरे साथ क्या क्या किया गया रास्ति कि जैसे इसने कोई गुना किया हो मेरा परिवार मेरे बच्चे सब छोड़कर मुझे चले गए अकेला रह गया मैं अब मान योग डीजी पी साथ से मुचा भी था मैंने कि सर जिन्दगी में मैं हर चीज भूलता हूँ हर चीज भूलता हूँ पर अपने बच्चे कैसे भूल जाओ अपना परिवार कैसे भूल जाओ हर रात रो रो कर गुजारता हूँ मैं हर रात क्या मेरी फिलिंगों को ये पंजाब पुलिस के अफसर जो बड़े बड़े अफसर आपन योग कैप्टन साब मुखे मंतरी पंजाब ये जान सकेंगे जिन्नोंने आई तक पूछा भी नहीं कि क्या हुआ क्या की मिला क्या बस प्रेस करकर वावई लूटने के लिए इन्होंने उस टाइम तो ऐसा कर दिया था जैसे इन्होंने कोई आंतगवादी पगड़ हो जैसे इन्होंने कोई भगवा हिंदू आतवादी ये नाम दे रहे थे सियाई में कि ये हिंदू आतवादी है इनकी सोच ये ऐसे निकम्मे पुलिस ऑफसर जो पंजाब सरकार ने अपने रखे हुए हैं अब इनको मैं पूछूंगा उपर जाकर हाई कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट तक का दर दरवाजा खटकटाऊंगा कि ये पागल ये जो हिंदू जो भाई चरे के लिए काम करता था आपको ये आतकवादी लगता था इनसे पूछा जाएगा जो जो साधी प्रग्या ठाकुर दीदी के साथ हुआ है उससे बड़ कर की मेरे साथ हुआ होगा उससे कम नहीं हुआ कि डेड़ महीना पुलिस रिमार्ड पुलिस तो दो मिन्ट पे पहचान जाती है कि इसने गुना किया है या नहीं किया बड़े बड़े IPS ओफसर फेल हो गए थे इनके इनसे ये बात सरकार क्यों नहीं पूछती कि जब लोग आप लोग नोकरियां देते हो तो इनकी ट्रेनिंग पे क्या कुछते हो आप क्या क्या ट्रेनिंग होती है इनकी ये बस फॉर्मल्टी कि अब बंदा पहज इनसान पहचानने में इनको इतना टाइम लग जया था कि डेड़ महीना मुझा पुलिस रिमांड दस दस दिन सीबी आई रिमांड सीबी आई रिमांड की दास्तान तो इतनी बुरी कि अगर वो रात याद भी आ जाती है तो उस दिन आत्मा दिल थर्थरा आ जाता है काम पने लग जाता है कि रू भी हिलने लग जाती है रूंगटे खड़े हो जाते हैं शरीर के कि जैसे मेरे एक साथ वैसे उन्होंने किया था जलंदर में चूहे तक छोड़े गए इतना मारा गया इतना हाई टॉर्चर किया गया कि जेल में बैठे बैठे इन्होंने बोला कि तुने गज्ञा जी का तिन के सो में से तो थाकुड़ी ने मुझे साक्षड बरी करा दिया है यह बता रहा हूं कि आम बन्दा आम इनसान उसकी जिन्दगी क्या है जब मर जी यह उटके पूछते हैं लबा लेते हैं तुने ऐसा किया है, ऐसा किया ऐसा किया है, मतलब सचाई इस दुनिया में नहीं है. मैं यह लोग पुछना चाहता हूँ. की मैं सच के लिए मान योग डाप पास भी, और मान योग सुप्रीम गहरा नवाक्रब्स तो मैं पीछे नहीं हाट ओघूंगा. बहुत जोर, तीन साल मुझे हो गई, मैंने बहुत जोर लगाया मान योग जलसा भी पिशली तारी को कहने लग गए कि हमी जी ये फाइल क्लोस करनी है, इसे खत्म कर लो कि उनकों भी डिसीजन देना इतना मुश्किल हो गया कि जब मेरा कसूर ही नहीं था इन अफसरों ने जो पुलिस के टोट कि जिन्हों ने मुझे जूटे मुकदमे पुसा दिया सबसे बड़ी बात कि मेरा परिवार खराब हो गया तो आपकी फैमली को भी पता चले गया कि आपके उपर जूटे मकदमे डाले गया है तो फिर मैं तो यह कहूँगा कि उनको भी थोड़ा सोगना चाहिए इसके बारे में बिल्कुल जब इनकी वज़ा से उनके दिमाग और फिद्रत में कल्ट बाते डाली गई जो बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं उनके स्कूल में जाकर प्रिंसिपल को बूला जाए कि इसका बाप आंतगवादी है तो उस बच्चे के दिमाग पर क्या भीतेगी बिल्कुल बात आपकी सही है लेकर अब हम तो यही कहना जाहेंगे कि अगर हमारा चैनल वो देख रहे हैं तो फ्लीज एक दफ़ा जरूर डिसाइड करें सोचें तमाग से ते फैमली से बढ़कर कोई चीज नहीं होते ठाकुर जी के अशीरवास से मैं तो यही चाहता हूँ कि जल्द से जल्द मेरे बच्चे मेरा परिवार मेरी वाइफ जल्द से जल्द आ जाए बहुत जोर लगाया है और आप भाईयों के और आप बेहनों के जो भी मुझा लाइफ देख रहे हैं आपके चैनल के माद्धे हम से मैं यह कहना चाहता हूँ कि मेरा बर्चर कर आप साथ दो ताकि मैं अपने बच्चे और अपनी वाइफ वापिस ले आऊँ क्योंकि मेरे में में वो शक्ती नहीं है अब मेरे में वो ताकत नहीं है कि मैं जाकर कोड में साइन कर सकूँ मैं कोड में बोल सकूँ बस आप भाईों बेनों का अशीर वाच चाहिए यह थे हमारे साथ अमिद रोड़ा जो अपनी दास्तान समा रहे थे हमारे को और हम भी अपील करते हैं इनकी फैमली को प्लीज एक दफ़ा आप जरूर सोचें आप जरूर सोचें आपको लाइब आपने देख लिया आपको यह भी पता है कि सरकारे हैं जो पुलिस मलाजम होते हैं बहुत कुछ कर सकते हैं आप रोपों से यह मुक्त हो गए हैं कोई इनके उपर रोप नहीं है प्लीज आप एक दफ़ा जरूर सोचें आप देख रहे हैं दीवायर चैनल तो आप अगला प्रोग्राम के लिए आप जरूर बेट करें